हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग Daily News के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता होगा कि हर सुबह हम आपके लिए 10 महत्वपूर्ण करंट अफेयर को लेकर आते हैं और आज भी आपके महत्वपूर्ण करंट अफेयर को लेकर आ गए हैं। दोस्तों आपको बतला दें कि अगर आपको वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ आप हमारे Telegram Group से ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram Group का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया। और आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। यह चैनल सभी सिलेक्टेड कैंडिडेट के द्वारा चलाया जाता है, सो आपको यहाँ पर काफ़ी जानकारी मिल सकती है। आपको एग्जाम से रिलेटेड अगर कोई जानकारी चाहिए, किसी फर्म से रिलेटेड कोई जानकारी या कोई भी जानकारी चाहिए रणनीति के बारे में, तो आप हमें मैसेज करके पूछ सकते हैं। दोस्तों समय न व्यर्थ करते आगे बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। और आज का पहला क्वेश्चन है, golden burden of disease study नामक रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित की गई है? और आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी द लैंसेट। इसकी रिपोर्ट द लैंसेट के द्वारा प्रकाशित की गई। दोस्तों ग्लोबल बर्डन डिजीज स्टडी, इसका मतलब G B D, G B D यह क्षेत्रीय और वैश्विक अनुसंधान कार्यक्रम है जो प्रमुख बीमारियों, चोटों, जोखिम के कारणों से मृत्यु दर और विकलांगता का आकलन करती है। दोस्तों जीबीडी को दुनिया का 145 देशों के लगभग 3600 से अधिक शोधकर्ताओं का सहयोग प्राप्त है। यह बिल और मिलिंडा गेट फाउंडेशन के द्वारा वित्त पोषित होता है। अब द लैंसेट के बारे में जानते हैं। द लैंसेट दुनिया की सबसे पुरानी और प्रसिद्ध सबसे पुरानी और प्रसिद्ध चिकित्सा पत्रिकाओं में से एक है। दोस्तों इसकी स्थापना 1823 को थॉमस वेकले एक अंग्रेजी सर्जन थे, उन्होंने इसकी स्थापना की हुई थी और इन्हें सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट के नाम पर इसका नाम द लैंसेट रखे हुए थे। दोस्तों आगे बढ़ते आज के अगले क्वेश्चन की तरफ और आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन, 2020 नेल्सन मंडेला पुरस्कार से किसे सम्मानित किया? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन, नेल्सन मंडेला के नाम से जुड़ा हुआ है और ये पुरस्कार अगर आप हमारी वीडियो को डेली देखते होंगे तो आपको दो तीन दिन पहले ही वीडियो मिला होगा जिसमें नेल्सन मंडेला दे दिया हुआ था। और आपके पास यहाँ पर दोस्तों चार ऑप्शन है, पांच ऑप्शन है और इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, यानी ए और बी, यानी दो आदमी को मिला हुआ। पहला आदमी कौन है? मोरिसाना कॉएट और मारियाना वर्दिनोइसिस, इन दोनों को कंबाइंड रूप से यह पुरस्कार मिला हुआ है। दोस्तों सबसे पहले आपको जानना ये है कि मोरिसाना कोएट है, यह गिनियन है और दो दूसरे हमारे नाम है मरियाना वर्दिनोइसिस, यह ग्रीस के हैं। दोस्तों यह संयुक्त राष्ट्र की महासभा के जो अध्यक्ष है तिजानी मोहम्मद बंदे, इन्होंने इसकी विजेता की घोषणा की है। इन दोनों को विजेता के रूप में नामित किया गया। दोस्तों ये किसे मिलता है मंडेला पुरस्कार, नेल्सन मंडेला पुरस्कार? तो जो मानवता की सेवा के लिए अपना जीवन को समर्पित करते हैं, क्योंकि नेल्सन मंडेला ने भी अपना जीवन मानवता के विकास के लिए समर्पित किया हुआ था, वैसे कार्य करने वाले को यह पुरस्कार मिला जाता है। यानी इन दोनों को मिला हुआ है। तो आप सबसे पहले देखेंगे कि मरियाना कोएट और मरिया सॉरी मरिसाना कोएट और मरियाना वर्दिनोइसिस, इन दोनों ने ऐसा क्या कार्य किया कि इन्हें नेल्सन मंडेला पुरस्कार से सम्मानित किया गया। दोस्तों मरिसाना कोएट जो है, यह अफ्रीका में महिलाओं के खिलाफ जो हिंसा हो रही थी उसको समाप्त करने में काफ़ी प्रयास किया, इसके लिए इन्हें यह पुरस्कार दिया गया। और दूसरे हमारे हैं मरियाना वर्दिनोसिस, ये पिछले 30 वर्ष से बच्चों में होने वाले कैंसर के खिलाफ लड़ाई में ये शामिल थे और इनके प्रयासों से हजारों बच्चे ठीक हुए, इसके लिए यह पुरस्कार इन्हें दिया गया। दोस्तों यह पुरस्कार हर पाँच वर्ष पर दिया जाता है। इस पुरस्कार की स्थापना जून 2014 में हुई थी। यह जून 2014 में संयुक्त राष्ट्र की महासभा उसके प्रस्ताव पारित करके यह प्रस्ताव किया और नेल्सन मंडेला डे 18 जुलाई को मनाया जाता। आगे बढ़ते आज के अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, और आज का हमारा तीसरा क्वेश्चन है। दोस्तों आज का तीसरा क्वेश्चन है, भारतीय सेना ने हाल ही में किस देश से स्पाइक एलआर लंबी दूरी की एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल को ऑर्डर किया हुआ है? और आपके पास चार ऑप्शन दिया हुआ है और आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए इजराइल। दोस्तों यह दूसरी बार है, यह दूसरा ऑर्डर है। दोस्तों स्पाइक एलआर जो मिसाइल है यह चौथी पीढ़ी की एक मिसाइल है लो जो चार किलोमीटर की दूरी पर सटीकता से लक्ष्य को भेद सकता है। यह सीमा पर हमारी जो सेना है उनकी क्षमता को बढ़ाएगी। दोस्तों इजराइल की एक कंपनी है राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम, उसी के द्वारा इसको विकसित किया गया और डिजाइन किया गया। यह मानव पोर्टेबल वाहन को लॉन्च करना, हेलीकॉप्टर को लॉन्च करने की क्षमता रखता है। अब बात इजराइल की है तो इजराइल के राजधानी जेरूसलम, इसकी भाषा हिब्रू और अरबी, इसकी भाषा हिब्रू और अरबी, इसके प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू और इसके राष्ट्रपति रेवेन रिवलिन है। दोस्तों आगे बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और आज का हमारा चौथा क्वेश्चन है, भारत देश का एकमात्र गोल्डन टाइगर जो हाल ही में सोशल मीडिया सनसनी के रूप में उभरा है। दोस्तों जानते होंगे आप लोग, अगर ट्विटर चला रहे होंगे या न्यूज़ देखते होंगे तो आपको मिल रहा होगा इसका है कि एक गोल्डन टाइगर ये काफ़ी वायरल हुआ है और इसके बाद चार ऑप्शन दिए गए, सही जवाब होगा ऑप्शन ए काजी 106 एफ। दोस्तों यह देश का एकमात्र गोल्डन टाइगर बतलाया जा रहा है। इसे आईएफएस अधिकारी प्रवीण कशवाना ने ट्विटर पर इसकी पोस्टर को शेयर किया था, उसके बाद यह वायरल हो गया और सनसनी खबर में आ रहा हुआ। तो मैंने सोचा इसके बारे में आपको भी जानना जरूरी है। दोस्तों यह असम के काजीरंगा नेशनल पार्क में रहती है। इसे टैबी टाइगर या स्ट्रॉबेरी टाइगर के नाम से भी जाना जाता है और इसका एक नाम तो है काजी एक सौ छः। दोस्तों इसे पहली बार 2014 में देखा गया। यह गोल्डन कलर के होने के कारण फेमस है और कलर के और टाइगर के कलर से इसका कलर थोड़ा भिन्न है और असम में है तो असम की राजधानी दिसपुर है। सर्बानंद सोनोवाल यहाँ के चीफ मिनिस्टर और जगदीश मुखी यहाँ के गवर्नर जनरल। दोस्तों असम की जो विधानसभा है, विधानसभा में 126 सीटें हैं। असम राज्यसभा में सात सीटें हैं, लोकसभा में चौदह सीट है और असम का हाई कोर्ट जो है ये गुवाहाटी हाई कोर्ट है, गुवाहाटी हाई कोर्ट है। इसमें थर्टी थ्री डिस्ट्रिक्ट है।
और इसकी लार्जेस्ट सिटी भी गुवाहाटी है। दोस्तों आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और आज का हमारा पांचवा क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन में है, हाल ही में किस मंत्रालय ने PM Svanidhi mobile app launch किया? और हमारे पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और हमारा सही जवाब होगा ministry of housing and urban affair, यानी option D will be right answer. दोस्तों ये पीएम स्वनिधि, इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। इसका सबसे पहले तो फुल फॉर्म जानते हैं, प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि। यह एक जून को शुरुआत हुआ था। दोस्तों इसके अनुसार जो हमारे स्ट्रीट वेंडर है उन्हें दस हज़ार रुपया दिया जाएगा और किफ़ायती दर उस पर, किफ़ायती लोन पर उन्हें दिया जाए और उसे यह मंथली इंस्टॉलमेंट में एक साल के अंदर में सधा पाएंगे। थोड़ा इसके बारे में और जानते हैं डिटेल से। पीएम स्वनिधि योजना यह भारत सरकार की आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा स्ट्रीट वेंडरों को सस्ते वर्किंग कैपिटल लोन प्रदान करने के उद्देश्य से इसे शुरू की गए थे। दोस्तों कोविड नाइन्टीन का जिस तरह है प्रतिकूल कंडीशन से काफ़ी लोगों का स्ट्रीट वेंडर है उनका रोजगार बंद हो गया, तो उनके लिए यह चलाया गया कि वो अपनी आजीविका को फिर से शुरू कर सके। दोस्तों ये जो नया ऐप आया, इस ऐप को लाने का क्या उद्देश्य है? तो ऐप को लाने का यही उद्देश्य है कि स्ट्रीट वेंडर के ऋण आवेदन को सोर्सिंग या प्रोसेसिंग करने के लिए जो ऋणदाता संस्थान है उनसे अनुकूल डिजिटल इंटरफेस को प्रदान करना, यही इसका एकमात्र लक्ष्य है। दोस्तों अब हमारे ministry of housing and urban affair कौन है? तो यह हरदीप सिंह पुरी है। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और आज का हमारा छठा क्वेश्चन है, फीफा के फीफा के विश्व कप, फीफा के फुटबॉल विश्व कप 2022 के 22वें संस्करण की मेजबानी कौन सा देश करेगा? और हमारे पास चार ऑप्शन दिए गए और हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन बी यानी कतर करेगा। दोस्तों फीफा, तो फीफा का फुल फॉर्म होता है फेडरे, federation international de football association. दोस्तों इसका 2020 में 22वां संस्करण होगा। इसका उद्घाटन जो होगा यह कतर के अल बेट स्टेडियम या अलखोर स्टेडियम में 21 नवंबर से 18 दिसंबर तक के बीच में होगा। दोस्तों यह पुरुषों का एक मैच है और इसका फाइनल मैच जो होगा वो लुसैल स्टेडियम में होगा। अब बात फीफा की आई तो फीफा की स्थापना 21 मई 1904 को हुआ था, पेरिस में हुआ था। दोस्तों इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जूरिक में, इसके प्रेसिडेंट गियानी इन्फेंटिनो है और इसका सबसे जरूरी है इसका मोटो, इसका मोटो है for the game for the world. दोस्तों आगे बढ़ते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ और आज का हमारा सातवां क्वेश्चन। दोस्तों यह चैनल जो है सभी सिलेक्टेड कैंडिडेट के द्वारा चलाया जाता है, तो हम लोग जो एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से क्वेश्चन है उसी को लेकर आएंगे कि आपका समय व्यर्थ ना हो और आपको सटीक जानकारी मिले और आपको एग्जामिनेशन से रिलेटेड जो भी प्रश्न है आपके मन में है, जो भी सवाल है वो आप हमसे बेहिचक पूछ सकते हैं और आपको सटीक उसका जानकारी दिया जाएगा। देखते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के निजी सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? यहाँ पर तो एक क्वेश्चन ये हो गया भारत के राष्ट्रपति, दूसरा निजी सचिव, और आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपका सही जवाब होगा आंसर सी जी पी प्रवीण सिद्धार्थ। इनको भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी का निजी सचिव के रूप में नियुक्त किया गया। दोस्तों यह 2001 के आईआरएस अधिकारी है, इनका मतलब इंडियन रेवेन्यू सर्विस के एक अधिकारी हैं। दोस्तों यह विक्रम सिंह का स्थान लेंगे। तो अब विक्रम सिंह का जब ये वाला स्थान लेंगे तो विक्रम सिंह कहाँ गए? तो विक्रम सिंह को शिपिंग मंत्रालय में संयुक्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। दोस्तों आगे बढ़ते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ और आज का हमारा आठवां क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन, सिंगापुर के शोधकर्ताओं ने एक सुपर जायंट आइसोपॉड प्रजाति की खोज की, यह किस श्रेणी की प्रजाति? और आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपका सही जवाब होगा कॉकरोच। यह कॉकरोच प्रजाति की एक आइसोपॉड की खोज किया गया है। दोस्तों अब बात सिंगापुर में हुई है तो सिंगापुर की राजधानी सिंगापुर सिटी है, सिंगापुर की मुद्रा सिंगापुरी डॉलर है, इसके प्रधानमंत्री ली सियन लोंग है, राष्ट्रपति हलीमा याकूब है। दोस्तों इसकी राष्ट्रपति जो है वो पहली महिला राष्ट्रपति है और इसके इनके जो पिता हैं वो भारतीय हैं। दोस्तों आगे बढ़ते हैं आज के अपने अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं आपका आज का नौवां क्वेश्चन। आज का नौवां क्वेश्चन क्या कहता है, हाल ही में मालाबार और अन्य अभ्यासों की एक श्रृंखला के माध्यम से भारत और यूएस के बीच अंतर निर्मित करने के लिए किस अभ्यास का आयोजन की शुरुआत की गई? और हमारे पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और हमारा सही जवाब होगा आंसर डी, यानी पैसेस। इसका मतलब होता है पासिंग एक्सरसाइज। दोस्तों यह भारत और यूएसए के नौसेना के बीच में यह एक्सरसाइज है। हाल ही में मालाबार की श्रृंखला के माध्यम से यह निर्मित इंटर ऑपरेटिबिलिटी के लिए ये अभ्यास किया जाता है। यह नौसेना का अभ्यास है, हिंद महासागर में होगा। इसमें यूएसए निमित्त और भारतीय नौसेना अभ्यास करेंगे। दोस्तों यूएसए, तो यूएसए के राष्ट्रपति जो है डोनाल्ड ट्रंप है, इसकी कैपिटल वाशिंगटन डीसी है और करेंसी डॉलर है, यूएस डॉलर। आगे बढ़ते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ और आज का हमारा दसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन 22 जुलाई को 22 जुलाई को भारत विचार शिखर सम्मेलन की मेजबानी मेजबानी करेगा? और आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, यानी इंडिया बिजनेस काउंसिल। दोस्तों यह सम्मेलन में सार्वजनिक और निजी दोनों क्षेत्र के वक्ताओं के एक उच्च स्तरीय लाइनअप की सुविधा होगी। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमेरिका के विदेश मंत्री माइक माइक पोम्पियो मुख्य भाषण देंगे। इसे विदेश मंत्री एस जयशंकर इस सम्मेलन को संबोधित करेंगे। दोस्तों आज का करंट अफेयर यहीं पर ख़त्म होता है। ये आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगता होगा तो इसको लाइक ज़रूर करेंगे और अपने मित्रों के साथ शेयर करेंगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। इस चैनल से आपको हमेशा मदद मिलेगा। आपको एग्जाम से रिलेटेड कोई भी अगर बात की जानकारी चाहिए तो आप हमें बेहिचक इस पर मैसेज कर सकते हैं, आपको पूरी जानकारी देगी। यह चैनल सभी सिलेक्टेड कैंडिडेट के द्वारा जाए तो हमारे क्वेश्चन जो एग्जाम के दृष्टिकोण से आएगा हम उसी टाइप का क्वेश्चन देंगे। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram Group को ज्वाइन कर लीजिएगा। Telegram Group का लिंक हमारे यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और आपको किसी भी तरह का कोई जानकारी चाहिए एग्जाम से रिलेटेड, टाइपिंग से रिलेटेड कोई भी चीज़, तो आप बेहिचक यहाँ पर करेंगे, आपको सटीक जानकारी दिया जाएगा। दोस्तों आज के वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।